हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल में। दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश से निकलने वाली सभी नदियों के संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि परीक्षाओं में पूछे ही जाते हैं। और यह वीडियो mp police एग्जाम 2021 की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन जरूर दबा लीजिए ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहें। आज का पहला प्रश्न है, निम्न में से सभ्यता का पालना किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन है और आपको बताना है निम्न में से सभ्यता का पालना किसे कहा जाता है। तो जो इसका राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, नदियों को। सभ्यता का पालना नदियों को कहा जाता है। नदियों के किनारे ही विश्व की अनेक मानव सभ्यताओं एवं संस्कृतियों का जन्म हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक दो, निम्न में से किस श्रेणी को वाटर शेड के नाम से जाना जाता है? चार ऑप्शन है और आपको बताना है इनमें से किस श्रेणी को वाटर शेड के नाम से जाना जाता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, मैकाल श्रेणी को। मैकाल श्रेणी को वाटर शेड के नाम से जाना जाता है। मध्य प्रदेश की सबसे अधिक नदियां मैकाल श्रेणी से ही निकलती है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक तीन, मध्य प्रदेश में अपवाह तंत्र को कितने भागों में बांटा गया है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश में अपवाह तंत्र को कितने भागों में बांटा गया है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, छह भागों में। मध्य प्रदेश में जो नदियां बहती हैं उनके अपवाह तंत्रों को छह भागों में बांटा गया है, जिनमें पहला है गंगा अपवाह तंत्र, दूसरा है नर्मदा अपवाह तंत्र, तीसरा है ताप्ती अपवाह तंत्र, चौथा है गोदावरी अपवाह तंत्र और पांचवा है माही अपवाह तंत्र और छठवां और आखिरी है महानदी अपवाह तंत्र। तो मध्य प्रदेश में जो नदियों के अपवाह तंत्र है उन्हें छह भागों में बांटा गया है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक चार, मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अपवाह तंत्र कौन सा है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अपवाह तंत्र कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, गंगा अपवाह तंत्र। गंगा अपवाह तंत्र मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अपवाह तंत्र है। इसमें राज्य के मध्य पश्चिमी भाग आंशिक रूप से सम्मिलित है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, चंबल नदी का उद्गम स्थान है। चार ऑप्शन है, आपको बताना है चंबल नदी का उद्गम स्थान कहाँ है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, महू। चंबल नदी का उद्गम इंदौर जिले के महू के निकट जानापाव पहाड़ी से हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक छह, चंबल नदी किस में जाकर गिरती है? पूछा गया आपसे चंबल नदी किस में जाकर गिरती है। चार ऑप्शन है और आपको राइट आंसर बताना है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, यमुना नदी में। चंबल नदी यमुना नदी में जाकर गिरती है। चंबल नदी इटावा उत्तर प्रदेश के समीप यमुना नदी में मिलती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक सात, किस नदी को पश्चिमी मध्य प्रदेश की जीवन रेखा के नाम से जाना जाता है? चार ऑप्शन है और आपसे पूछा गया है किस नदी को पश्चिमी मध्य प्रदेश की जीवन रेखा के नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, चंबल नदी को। चंबल नदी को पश्चिमी मध्य प्रदेश की जीवन रेखा के नाम से जाना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक आठ, कौन सी नदी अपने मार्ग में खड्ड का निर्माण करती है? पूछा गया आपसे कौन सी नदी अपने मार्ग में खड्डों का निर्माण करती है? चार ऑप्शन है और इसका जो राइट आंसर होगा वह है ऑप्शन नंबर चार, चंबल नदी। चंबल नदी अपने मार्ग में खड्ड का निर्माण करती है। यह अपने प्रवाह मार्ग में खड्डों का निर्माण करती है जो डाकुओं के लिए आश्रय स्थल का कार्य करते हैं। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक नौ, किस नदी को मालवा की गंगा के नाम से जाना जाता है? पूछा गया आपसे किस नदी को मालवा की गंगा के नाम से जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, क्षिप्रा नदी को। क्षिप्रा नदी को मालवा की गंगा के नाम से जाना जाता है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक दस, क्षिप्रा नदी किस नदी में जाकर गिरती है? चार ऑप्शन है और आपको बताना है इनमें से किस नदी में जाकर क्षिप्रा नदी गिरती है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, चंबल नदी। क्षिप्रा नदी चंबल नदी में जाकर गिरती है। यह कोटा राजस्थान के समीप चंबल नदी में गिरती है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक ग्यारह, महाकालेश्वर मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? पूछा गया आपसे महाकालेश्वर मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, क्षिप्रा नदी के तट पर। महाकालेश्वर मंदिर उज्जैन में क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है। आगे चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, मध्य प्रदेश के किस शहर में प्रत्येक बारह वर्षों के बाद सिंहस्थ कुंभ मेला लगता है? आपसे पूछा गया है मध्य प्रदेश के किस जिलों में प्रत्येक बारह वर्षों के बाद सिंहस्थ महाकुंभ मेला आयोजित किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, उज्जैन। मध्य प्रदेश के उज्जैन शहर में प्रत्येक बारह वर्षों के बाद सिंहस्थ महाकुंभ मेला आयोजित किया जाता है और महाकुंभ मेला क्षिप्रा नदी के तट पर आयोजित किया जाता है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक तेरह, मध्य प्रदेश की कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश की कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, माही नदी। मध्य प्रदेश की माही नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है और यह भारत की एकमात्र ऐसी नदी है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है। कर्क रेखा मध्य प्रदेश के चौदह जिलों से होकर गुजरती है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक चौदह, मध्य प्रदेश तथा राजस्थान के मध्य कौन सी नदी सीमा रेखा निर्धारण करती है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश तथा राजस्थान के मध्य कौन सी नदी सीमा रेखा निर्धारण करती है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, चंबल नदी।
मध्य प्रदेश तथा राजस्थान के मध्य चंबल नदी सीमा निर्धारण का कार्य करती है। चंबल नदी का उद्गम महू के निकट जमा जानापाव पहाड़ी से हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक पंद्रह, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी नर्मदा की सहायक नदी नहीं है? चार ऑप्शन है और आपको बताना है इनमें से कौन सी नदी नर्मदा की सहायक नदी नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, केन नदी। केन नदी नर्मदा की सहायक नदी नहीं है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों यदि आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। और यदि आप लोगों को mp police exam 2016, 2017, SSC GD constable exam 2019, MP police sub inspector exam 2016, 2017 एवं अन्य सभी एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर्स पेपरों के जीके, जीएस और साइंस के क्वेश्चंस की वीडियो देखना है तो आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं। और आप इन सभी वीडियोस की pdf फाइल मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके वहां से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, चंबल नदी मध्य प्रदेश के किस जिले से प्रवाहित नहीं होती है? चार ऑप्शन है और आपको बताना है इनमें से किस जिले से होकर चंबल नदी प्रवाहित नहीं होती है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, दतिया। मध्य प्रदेश के दतिया जिले से होते हुए चंबल नदी नहीं बहती है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक सत्रह, ताप्ती नदी का उद्गम कौन से जिले से हुआ है? पूछा गया आपसे ताप्ती नदी का उद्गम कौन से जिले से हुआ है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, बैतूल जिले से। ताप्ती नदी का उद्गम बैतूल जिले के मुल्ताई से हुआ है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक अठारह, नर्मदा नदी के कितने प्रतिशत बेसिन का विस्तार मध्य प्रदेश में है? पूछा गया आपसे नर्मदा नदी के कितने प्रतिशत बेसिन का विस्तार मध्य प्रदेश में है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, 89.9 प्रतिशत। नर्मदा नदी के बेसिन का 89.9 प्रतिशत विस्तार मध्य प्रदेश राज्य में है और मध्य प्रदेश राज्य की जीवन रेखा नर्मदा नदी को कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक उन्नीस, मध्य प्रदेश का पशुपतिनाथ मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश का पशुपतिनाथ मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, शिवना नदी के तट पर। मध्य प्रदेश का पशुपतिनाथ मंदिर शिवना नदी के तट पर स्थित है और इसकी तुलना नेपाल के पशुपतिनाथ मंदिर से की जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, किस नदी को सूर्य की पुत्री कहा जाता है? पूछा गया आपसे किस नदी को सूर्य की पुत्री कहा जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, ताप्ती नदी को। ताप्ती नदी को सूर्य की पुत्री भी कहा जाता है और ताप्ती नदी का उद्गम बैतूल जिले के मुल्ताई से हुआ है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक इक्कीस, चूलिया जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? पूछा गया आपसे चूलिया जलप्रपात किस नदी पर स्थित है। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, चंबल नदी पर। चूलिया जलप्रपात चंबल नदी पर स्थित है।
चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक बाईस, शक्कर नदी किसकी सहायक नदी है? चार ऑप्शन है और आपको बताना है इनमें से किस नदी की सहायक नदी शक्कर नदी है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह है ऑप्शन नंबर तीन, नर्मदा नदी की। शक्कर नदी नर्मदा नदी की सहायक नदी है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक तेईस, झाड़ीदाह जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? पूछा गया आपसे झाड़ीदाह जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, चंबल नदी पर। झाड़ीदाह जलप्रपात चंबल नदी पर स्थित है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक चौबीस, बुरहानपुर किस नदी के किनारे स्थित है? पूछा गया आपसे बुरहानपुर किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, ताप्ती नदी के। बुरहानपुर शहर ताप्ती नदी के किनारे स्थित है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक पच्चीस, किस नदी को छिंदवाड़ा की जीवन रेखा कहा जाता है? पूछा गया आपसे किस नदी को छिंदवाड़ा की जीवन रेखा कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, कुलबेहरा। कुलबेहरा नदी को छिंदवाड़ा की जीवन रेखा कहा जाता है और छिंदवाड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, किस नदी को पृथ्वी की पुत्री कहा जाता है? पूछा गया आपसे चार ऑप्शन देकर इनमें से किस नदी को पृथ्वी की पुत्री कहा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, माही नदी को। अभी हमने सूर्य पुत्री का पढ़ा था दोस्तों, तो सूर्य की पुत्री ताप्ती नदी को कहा जाता है और यहाँ पर पूछा गया है पृथ्वी की पुत्री किसे कहा जाता है? तो आंसर है माही नदी को। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक सत्ताईस, दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? पूछा गया आपसे दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, गोदावरी नदी। गोदावरी नदी दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक अट्ठाईस, मध्य प्रदेश की गंगा के नाम से किस नदी को जाना जाता है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश की गंगा के नाम से किस नदी को जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, बेतवा नदी को। बेतवा नदी को मध्य प्रदेश की गंगा के नाम से भी जाना जाता है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक उनतीस, बुंदेलखंड की जीवन रेखा के नाम से किस नदी को जाना जाता है? पूछा गया आपसे बुंदेलखंड की जीवन रेखा के नाम से किस नदी को जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, बेतवा नदी को। बेतवा नदी को बुंदेलखंड की जीवन रेखा के नाम से भी जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक तीस, शिव की पुत्री के नाम से किस नदी को जाना जाता है? पूछा गया आपसे शिव की पुत्री के नाम से किस नदी को जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, बेतवा नदी को शिव की पुत्री के नाम से जाना जाता है।
चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों यहाँ मैंने आप लोगों के लिए एक क्विज रखा हूँ जिसका आंसर आप लोगों को मुझे कमेंट करके बताना है। तो आज की जो क्विज है वह है अप्सरा जलप्रपात किस स्थान पर स्थित है। आपसे पूछा गया है अप्सरा जलप्रपात किस स्थान पर स्थित है, तो जिसका आंसर आप लोगों को मुझे कमेंट करके बताना है और आप लोगों को यह भी बताना है कि अप्सरा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन की बटन जरूर दबा लें ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहें। और यदि आप लोगों को किसी भी एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर्स पेपरों के जीके जीएस और साइंस के क्वेश्चंस की वीडियो चाहिए तो आप उन्हें मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं और अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं। जय हिंद दोस्तों।